जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। खोल दो पंख मेरे, अभी तो और उड़ान बाकी है। ज़मीं नहीं है मंजिल मेरी, अभी तो पूरा आसमान बाकी है। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के 9 नवंबर 2023 राशिफल की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज आपके लिए शुभ अंक रहेगा पाँच और शुभ रंग रहेगा येलो यानी कि पीला। आइए अब बात करते हैं डेली राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज आप अपने आर्थिक पक्ष को मजबूत बनाने का भरपूर प्रयास करेंगे और आपको उसके अच्छे परिणाम भी हासिल होंगे। आज आपको अपने शत्रुओं से विशेष तौर पर सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि वो आपका पीछा करते करते आपको परेशान करने के लिए या फिर आपका कोई काम बिगाड़ने की पूरी कोशिश करेंगे। विद्यार्थियों की उच्च शिक्षा में आने वाली बाधाएं दूर होंगी। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से यदि कोई विवाद चल रहा था तो आज वो भी सुलझ जाएगा। लव लाइफ की बात करें तो प्यार भरी बात आपसी तकरार को कम करेगी। किसी से भी लेन देन करते समय सावधानी बरतें, क्योंकि आज के दिन किया गया लेन देन आपके लिए बड़ी समस्या खड़ी कर सकता है। इसलिए आप किसी से भी उधार ना तो लें और ना ही किसी को उधार दें। आप अपनी सुख सुविधाओं की वस्तुओं पर आज अच्छा खासा धन खर्च करेंगे, लेकिन आप अपनी आय को ध्यान में रखकर ही खर्चा करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। निर्णय लेने की क्षमता का आज आपको लाभ होगा। आर्थिक गतिविधियों में आज आपको तेजी बनाए रखनी होगी। आपके कुछ महत्वपूर्ण मामले आज गति पकड़ेंगे। आपकी आय और व्यय बढ़ने से यदि धन संबंधी कोई चिंता चल रही थी तो वो भी अब कम होगी। किसी कानूनी मामले में आपको किसी अनुभवी व्यक्ति से बातचीत करना आपके लिए अच्छा रहेगा। आपको किसी पुरानी गलती के लिए आज पछतावा भी हो सकता है। आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आप गरीब लोगों में अन्न का दान करें, आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।